हैलो फ्रेंड्स, वेलकम टो पुष कीचेन, आज का रेसीपी पोटेटो तावा सैंड्रूइज, मेरा वीडियो हेल्पू लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और सस्क्राइब करना ना भूले पॉटेटो तावा सैंड्रूइज पनाने के लिए एसो इंगीडियेंस रहिए, दो बॉयल पॉटेटो में छिलका निकल के रखा, दो चमो चॉयल, सुजी बा स्यमूलीना, एक कपलिया आधा काप दही, दही फेट के रखा, टैपसिकाम आधा और अनियान आधा बारिक पाउडर आधा चमाच, एक बड़ा बाउल ले लिया, रवाव सुजी बा समूलीना जो बोलेंगे, ओले लिया, आधा चमाच नमक और जो रही फेटके रखा था, पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ, थोड़ा सा पानी आड़ करूंगी, अच्छी तरह से मिक्स करके, और थोड़ा पानी आड़ कर दिया, आपन आवर्स सेट होने के लिए छोड़ देख दियो, बड़ा बाउल ले लिया, जो बॉइल पोटेटो लिया, और पहले अच्छी तरह से मैस कर लिया, अच्छी तरह से मेस कर लिया, बाउन ए अड़कर दिया, जो आड़वादल दिया, आप्सिकम आड़कर दिया, रोस्टेट जीरा पाउडर, रेड चिली पाउडर, गरम मसला और टेस्ट कार कोड़ीं नमा सारे मसला को पटेटो को साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगी मसला के साथ अच्छी तरह से मिक्स करके हो गया सुझी भी सेट हो गया और थोड़ा सा पानी आड़ करके बेटर को थोड़ा लिक्विट कर लेंगे अभी अगले प्रोसेस में जाओंगे एक पैन गरम हने के लिए रख दिया तवा गरम हो गया एक चमच ओयल एड़ करके अच्छी तरह से स्प्रेट कर देते हूं एक चमच पीड़ा से एक अच्छी तरह से स्प्रेट कर दिया और जो पॉटेटो का स्टॉपिंग बनाया था वह भी एड़ कर दिया और उसके अपर से भी मिसरन को अची तरह से ढ़क के दोनों साइड अची तरह से प्राइ कर लोगी एक साइड प्राइ होने को बाल दूसरी तरह किल्ट कर लेने को और आची तरह से शेख लेनेatri दोनो साइड आची तरह से फ्राइ a अब एक प्लेट में निकल लेती हूँ आप से प्रोसेस में क्लाशामा रहर करलेती हूँ टेस्टी हेल्दी पोटेटो तावा सेंड्रुइज बनके रेडी हो गया इस उबे ब्रेकपास्ट पे बना के खा सकता है मेरा वीडियो हेल्पूल लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और सस्क्राइब करना ना भूले सुपर टेस्टी पोटेटो तावा सेंड्रुइज बनके रेडी हो गया देखिए है ना मज़ेदार पोटेटो सेंड्रुइज एक कटके भी मैं सार्प कर लिया ग्रिन चाटनी के साथ खाने में बहुत स्वाधिस्ट लगदा है आप लोग एक बर बनाई है आप लोग कौन भाब मेरे साथ शेयर कीजिए मेरा वीडियो हेल्पूल लगा तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए और सस्क्राइब करना ना भूले थैंक्स पर वाचिंग